नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। हेलीकॉप्टर हादसे के शिकार हुए देश के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat अपने बीच नहीं रहे। पूरे देश में शोक की लहर है। राष्ट्रपति से लेकर प्रधानमंत्री तमाम गणमान्य लोग संवेदनाएं व्यक्त कर रहे हैं। घटना ही ऐसी हुई है कि न सिर्फ C D S Bipin Rawat बल्कि उनकी पत्नी मधुलिका रावत और ग्यारह अन्य सैन्य अफसर भी इसमें मारे गए हैं। लेकिन देश की सुरक्षा का जब भी इतिहास लिखा जाएगा C D S Bipin Rawat का नाम आएगा। एक तो वो पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने थे और उसके बाद सुरक्षा की तमाम जो योजनाएं थी वो इनके नेतृत्व में आकार ले रही थी। आत्मनिर्भर भारत, डिफेंस कॉरिडोर समेत तमाम ऐसी चीज़ें थी जिसमें वो डीपली इन्वॉल्व थे। चीन के सामने यदि पहली बार कोई डट के खड़ा हुआ डोकलाम में तो वो जनरल bipin rawat ही थे। उरी हमले के बाद यदि सर्जिकल स्ट्राइक हुआ तो उसके मास्टरमाइंड जनरल bipin rawat ही थे। उनके नामे ढेरों सारे उपलब्धियां हैं। जरा सुनिए उन पे एक रिपोर्ट। उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल में जन्मे bipin rawat के पिता लक्ष्मण सिंह रावत लेफ्टिनेंट जनरल थे। उन्होंने शिमला के सेंट एडवर्ड स्कूल और राष्ट्रीय रक्षा अकादमी खड़कवासला से पढ़ाई की। दिसंबर उन्नीस सौ अठहत्तर में उन्हें भारतीय सैन्य अकादमी से गोरखा राइफल्स की पांचवी बटालियन में नियुक्ति मिली थी। यहां उन्हें स्वार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया था। C D S का पद दिए जाने से पहले वो थल सेना के सत्ताईसवें अध्यक्ष थे। इससे पहले एक सितंबर दो हज़ार सोलह को उन्हें सेना का उप प्रमुख बनाया गया था। जनरल रावत की पत्नी मधुलिका रावत भी सेना से जुड़ी हुई थी। वह आर्मी वुमेन वेलफेयर एसोसिएशन की अध्यक्ष थी। जनरल रावत की दो बेटियां हैं और उन्हें उत्कृष्ट सेवा के लिए ढेर सारे पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। जनरल bipin rawat को आर्मी में ऊंचाई पर जंग लड़ने और काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन यानी जवाबी कार्रवाई के एक्सपर्ट के तौर पे जाना जाता है। साल दो हज़ार सोलह में उरी सेना के कैंप पर हुए आतंकी हमले के बाद army chief general Bipin Rawat के नेतृत्व में उनतीस सितंबर दो हज़ार सोलह को पाकिस्तान में लगे आतंकी शिविरों को ध्वस्त करने के लिए सर्जिकल स्ट्राइक की गई थी, जिसको bipin rawat ने ट्रेंड पैरा कमांडो के माध्यम से अंजाम दिया था। आर्मी सर्विस के दौरान उन्होंने एल ओ सी, चीन बॉर्डर और नॉर्थ ईस्ट में एक लंबा वक्त गुजारा। bipin rawat ने कश्मीर घाटी में पहले नेशनल राइफल्स में ब्रिगेडियर और बाद में मेजर जनरल के तौर पर इन्फेंट्री डिवीजन की कमान संभाली। साउथ कमांड की कमान संभालते हुए उन्होंने पाकिस्तान से सटी पश्चिमी सेना पे मैकेनाइज्ड वारफेयर के साथ साथ एयरफोर्स और नेवी के साथ बेहतर तालमेल बिठाए। चाइनीज बॉर्डर पर bipin rawat कर्नल के तौर पर इन्फेंट्री बटालियन की कमान भी संभाल चुके थे। bipin rawat को इंडियन मिलिट्री एकेडमी में स्वार्ड ऑफ ऑनर से नवाजा जा चुका है। Rawat chief of staff committee के अध्यक्ष के साथ साथ भारतीय सेना के सत्ताईसवें सेनाध्यक्ष के रूप में भी काम कर चुके हैं।
सोलह मार्च उन्नीस सौ अंठावन को उत्तराखंड के पौड़ी में गढ़वाली राजपूत परिवार में जन्मे bipin rawat ने उन्नीस सौ अठहत्तर में आर्मी ज्वाइन की थी। bipin rawat ने दो हज़ार ग्यारह में चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी से मिलिट्री मीडिया स्टडीज में पी एच डी की डिग्री हासिल की। bipin rawat ने एक सितंबर दो हज़ार सोलह को आर्मी वाइस चीफ का पद संभाला। वहीं तीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को उन्हें भारत के पहले C D S के रूप में नियुक्त किया गया। bipin rawat ने एक जनवरी दो हज़ार बीस को C D S का कार्यभार ग्रहण किया था और उनके नेतृत्व में जो थिएटर कमांड का कंसेप्ट है, आत्मनिर्भर भारत, डिफेंस कॉरिडोर, इसके पीछे उनकी बहुत बड़ी भूमिका थी।
जैसा कि आपने सुना, गजब से साहसी इंसान थे और जो उन्होंने इसी में अपने फील्ड में ही चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी से पी एच डी किया था। और उनका एक और योगदान है कि सामान्य तौर पे इससे पहले जो से, सेना की कार्रवाई होती थी उसको गोपनीय रखा जाता था। ये जनरल bipin rawat का ही साहस था कि कहा कि जो भी हम ऑपरेशन करते हैं, चाहे सर्जिकल स्ट्राइक करें, एयर स्ट्राइक करें, गोपनीय अभियान चलाए, सब मीडिया से शेयर कीजिए, आने दीजिए पब्लिक फोरम में। तो वही bipin rawat अब अपने बीच नहीं रहे। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.